उत्पादन में कमी के कारण वित्तीय अभाव में किसान जैसे जैसे सोयाबीन की बुआई के दिन समाप्त हो रहे थे, उम्मीद थी कि फसल हाथ में आएगी। बरसात ने लगाई थी दमदार दस्तक, प्रकृति ने दी साथ, लेकिन उसके बावजूद पैदावार में भारी गिरावट आई है। तब अभी भी कपास की पैदावार पे वापसी की बरसात से दिखने लगा असर है।
अब जबकि सोयाबीन निकालने का दौर अपने अंतिम चरण में है, किसान वित्तीय संकट में आ गया है। फसल निकालने की अवधि और बुआई किसानों के लिए महत्वपूर्ण है। सूर्योदय और सूर्यास्त अपने खेत बांध में देखने वाला किसान फसल की रखवाली के लिए दिन रात एक कर देता है। प्रकृति पर निर्भर खेती में अधिक से अधिक बुआई हुई, लेकिन चक्री भूंगा और खोड़ कीड़ इस रोग की वजह से सोयाबीन उत्पादन में बड़े पैमाने पर गिरावट आई है। वापसी के बरसात ने किसान के कपास उत्पादन को भी वित्तीय संकट में डाला है। अब जब कपास निकालने का समय शुरू हुआ है तो कपास निकालते समय महसूस हुआ कि बरसात की वजह से सारा कपास गीला हो चुका है, साथ ही झाड़ों से गिरना शुरू हो गया है। उसे निकालने के लिए मनुष्य बल की कमी देखी जा रही है। आए दिन बरसात अपनी दस्तक दे रही है, तब किसान भारी आर्थिक संकट में आया है। आने वाले रबी की फसल में किसान अपने आर्थिक बाजू मजबूत नहीं कर सकता, जिससे किसानों पर आर्थिक तंगी आने की संभावना दिख रही है। किसानों को सरकार से मदद की आस है।
सोयाबीन कापत आहोत. विकत हे आहे, शेंगा नाही आहे, काही नाही आहे, तर कापून त्याला पेटव पाटव करून टाका तर रोटावेटर चालत नाही आहे. नाही, यावर्षी सोयाबीननं पूर्ण डुबवून टाकलं ना आणि शेंगाच नाही आहे, तर कर्ज झालं ना, कापूस पूर्ण लोंबून गेला, बाया नाही भेटून राहिल्या वेचणीला, पूर्ण लोंबून गेला कापूस. परतीचा पाऊस आहे तो वापरून नाही देत मग कापसाले. कापूस आला हाती तर न न कर्ज जे आहे ते सरकार माफ नाही करून राहिलं.
हिंगणघाट से INBCN news के लिए रवि येनोरकर की रिपोर्ट।